एशिया में रक्षा उत्पादों की सबसे बड़ी प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो 2020 बुद्वार से लकनों में आयोजित होने जा रही है प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी बुद्वार को राजश्धानी की ब्रिंदावन यूजना में तो पहट डेड़ बजे डिफेंस एक्सपो का उत्खाटन करेंगे डिफेंस एक्सपो के दौरान रक्षम वसादों से जुड़े करीब 200 से ज्यादा करार होने का अनुमान है चार दिवस से आयोजन में 49 देशों के रक्षामंतरी भी शिरकत करेंगे तो रक्षमंतरी राजना सिंग ने मंगलबार को डिफेंस एक्सपो के बारे में जानकारी दी उनने कहा कि भारत जैसा देश लंबे बक्त तक आयतित रक्षा उपकरनों और हत्यारों पर निर्फ़र नहीं रह सकता हम भारत को डिफेंस मैनुफाक्च्रिंग हब के रूप में तयार कर रहे हैं डिफेंस एक्सपो के इसके लिए बहतरीन प्लैट्फॉम है आयात पर निर्फ़रता खत्म कर भारत को रक्षा शित्रवे आत्म निर्फ़र बनाने के दिश्या में डिफेंस एक्सपो निर्वनायक भूमी का निभाएगा तो इस डिफेंस एक्सपो को लेकर तमाम तयारियां कर ली गई हैं रक्षा मंत्री राजना सिंग पहले से ही वहाँ पर मौजूद हैं और आज चब पियम मोदी इस डिफेंस एक्सपो 2020 का उद्खाटन करेंगे मैकेन इंडिया को प्रमोट करने के लिए भी यह डिफेंस एक्सपो सहायक होगा ऐसा मेरे मानना है और आज हम विश्यो की आर्थिक सक्ती बनने का स्वपन ही नहीं देख रहे हैं बलकि हम आज स्वफ्त हैं कि हमारा भारत यह विश्यो की एक बड़ी आर्थिक सक्ती बनेगा 5 प्रिलियन की एकोनामी तो हम 2024 तक ही बनाना चाहते हैं लेकिन बेरा पक्का विस्वास है कि यह डिकेट समाप्त होते होते हमारा धारत दुनिया की टाप थरी एकोनामीज में आकर ख़़ा हो जाएगा